तो आप Games बनाने जाते हैं, और आपको ये भी पता है कि Games बनाने के लिए सबसे जूरिवी टूल है एक Game Engine, लेकिन जब हम इंटरनेट पे रिसर्च करते हैं, तो हमें पता जलता है कि एक ही Game Engine नहीं है, बलकि बगवा सारे Game Engine हैं, और आप हमारे पास इतना टाइम तो नहीं है क हम हर एक को try करें और माल लिया हर एक को try कर भी लेते हैं लेकिन कुछ game engine तो ऐसे हैं जिने हम free में use भी नहीं कर सकते विकास उनके लिए हमें pay करना पड़ता है और अगर हम किसी एक को choose कर लेते हैं तब भी हमारे दिमाग में बहुत से questions आते हैं कि जो मैंने choose किया क्या वो सही है क्या उसके base पर मैं job कर सकता हूं क्या मैं उससे खुद की games बना सकता हूं है दोस्तो मेरा नाम है सनी और वालकम तो दी चैनल जहां पर हम बात करते हैं games के बारे में और उनके related technologies के बारे में तो आपको यह दो पता चल गया कि games बनाने के लिए सबसे जुनी टूल है एक game engine because game engine एक ऐसा software है जिसमें ऐसे बहुत सारे tools होते हैं जिसके साथ हम games बना सकते हैं और अगर आप जानना चाहते हैं कि game engines होते का हैं तो आप यहाँ पे click करके वीडियो को देख सकते हैं और आज मैं आपको पताऊंगा तीन popular game engine जो बिलकुल free हैं जिनने use करकर आप खुद की games बना सकते हैं लेकिक उससे पहले एक बात याद रखो इन game engines को use करने के लिए आपके पास एक laptop और computer तो होना ही जाहिए because smartphone में हम इने use नहीं कर सकते हैं सबसे पहला game engine है game maker studio यह game engine best है 2D games बनाने के लिए because इस game engineer में पहुत सारे features मिल जाते हैं जैसे कि dragon drop interface और यह game engine multiple animation को भी support करता है जैसे कि sprite sheet animation, tiles animation, इसके love of physics और in game analytics जैसे भी features मिल जाते हैं यानि कि इस game engine में हमें हर वो feature मिल जाता है जिससे हमें 2D game बना सकते हैं लेकिन इस game engine का सबसे बड़ा feature है कि इस game engine को हम easily सीख सकते हैं क्यों? क्योंकि इस game engine को use करने के लिए हमें programming language की जरूत नहीं है जी हाँ, इस game engine को बीना programming language के भी use कर सकते हैं मालो अगर आप एक artist है और designer है और आपको programming में interest नहीं है तब बें आप इस game engine को use करके games बना सकते हैं सोचो आप एक ऐसी game बना रहे हैं जो कि बहुत complex है जिसमें आप बहुत सारे features जाड़ करना चाहते हैं उसके लिए जिरूट पढ़ती है programming language की और उसके लिए ये game engine programming language को भी support करता है ये game engine support करता है game maker language जो की game engine की अपनी language है जो की काफी हट तक Java से match करती है तो अगर आप complex games बनाना चाहते हैं और अपने games को enhance करना चाहते हैं उसके लिए आप programming language को use कर सकते हैं और ये game engine 1999 में बना था तब से ये game engine काफी पपले है और इसलिए इस game engine की community काफी बढ़ी है में इसके से बहुत सारे लोग या निके बहुत सारे developer यूज़ करते हैं और अगर किसी game engine की community बढ़ी है means कि हम उसके lecture भी easily find कर सकते हैं means कि हम इसके tutorial यूट्यूब पर easily find कर सकते हैं और इसे सीख सकते हैं ये game engine cross platform भी sport करता है means कि इसके साथ हम android के लिए, iphone के लिए, pc के लिए, किसी भी device के लिए games बना सकते हैं यानि कि all in all काफी अच्छा game engine है लेकिन ये game engine भी perfect नहीं है इसमें भी problems है इसकी सबसे बड़ी problem है कि इसमें हम 2D games तो easily बना सकते हैं लेकिन 3D games नहीं बना सकते हैं और दूसरी कमी है कि इस game engine के लिए हमें pay करना पड़ सकता है और इसका price 39$ से लेकर 400$ तक हो सकता है लेकिन वो आपको तब पे करना होगा जब आप उससे google play store पे डालना चाहिए means कि अपनी game को commercial करना जाते है आप उससे अगर सीखना जाते हैं तो उससे आप free में सीख सकते हैं और सीखने के लिए आप उनकी official site पर जा सकते हैं वहाँ से उस game engine को download कर सकते हैं इंस्टॉल कर सकते हैं वही पर आपको उस game engine का marketplace मिल जाएगा यानि के asset store मिल जाएगा जहां से आप assets ले सकते हैं और वही पर आपको उस game engine के tutorials भी मिल जाएंगे जिसे follow करकर आप उस game engine को सीख सकते हैं लेकिन question आता है कि ये game engine कितना powerful है well वो depend करता है कि इसमें किस type की games बनी है इस game engine में जो games बनी हैं उन में से सबसे popular है Undertale वो popular इसलिए है because उसे एक अकेले इंसान ने बना था और दूसरी जो popular game है वो है Hyper Life Drifter उसे भी एक अकेले इंसान नहीं बना था यानि कि आप इस game engine में 2D style indie games बना सकते हैं और दूसरा game engine है Unity game engine ये game engine बहुत ही flexible game engine है because इसे हम 2D games तो बना ही सकते हैं साथ में साथ 3D games भी बना सकते हैं और इस game engine में हमें पहुत सारे features बजाते हैं जैसे कि drag and drop interface है, particle systems है और ये multiple animation भी support करता है 2D games के लिए 2D animation, 3D games के लिए 3D animation इसके लाबा physics engine भी है जो कि game के physics को control करता है और ये game engine programming language को भी support करता है जो कि है C-Shot और उस programming language से हम अपनी game को enhance कर सकते हैं उसमें बहुत सारे features को add कर सकते हैं यानि कि इस game engine में हर वो feature है जिसके साथ हम एक simple 2D game तो बना ही सकते हैं साथ में एक high quality 3D games भी बना सकते हैं और ये game engine best है indie games के लिए indie games वो games होती है जिने एक अकेला इसाल बनाता है या फिर एक small team बनाती है और इस game engine से हम indie games को easy ली बना सकते हैं वैसे तो ये game engine 2005 में बना था लेकिन ये game engine काफी popular हुआ और तब से इसकी community काफी बड़ी है और आज भी ये community crow कर रही है और इसलिए internet पे हम इसका हर तरह का lecture पाइट कर सकते हैं यानि के अगर हम YouTube पे research करते हैं तो हम YouTube पे हर तरह का tutorial find कर सकते हैं और इस game engine को सीख सकते हैं और इसके इलावा अगर हमें कोई confusion आती है वाइल के लिए ही games नहीं बना सकते हैं बलकि iOS के लिए, Xbox के लिए, PlayStation के लिए, Android के लिए लगबग 20 तरह के अलग अलग platforms के लिए games बना सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि ये game engine बिलकुल free है आप इससे free में सीख सकते हैं और use कर सकते हैं और अगर आपके कोई game अच्छी बन जाती है तो आप उससे free में ही play store में डाल सकते हैं आपको बिलकुल भी कुछ पे करने की जरुरत नहीं है यानि के all in on काफी अच्छा game engine है लेकिन इस game engine में भी कुछ खामिया है वो यह है कि इस game engine को use करने के लिए आपको programming language तो सीखने ही पड़ेगी यानि के अगर आप इसमें games बनाना चाहते हैं तो आपको C sharp language तो सीखने ही पड़ेगी तब ही आप इस game engine के features को use कर पाएंगे और इसमें games बना पाएंगे दूसरी problem है कि इसमें अभी तब कोई AAA game नहीं बनी है तो अभी AAA games के लिए modified नहीं लेकिन ये problem काफी small है because future में इसका solution आ जाएगा और unity में भी AAA games बनने लग जाएंगे और अगर आप unity game engine को सीखना जाते हैं तो आप इनकी official site पर जाकर इससे free में download कर सकते हैं इससे install कर सकते हैं और वहीं पर आपको इसका asset store भी मिल जाता है जहां से आप इसके assets ले सकते हैं और वहीं पर आपको tutorials भी मिल जाएगे और ये tutorials इतने अच्छे हैं जो कि आपको basic level से लेकर advanced level तक की knowledge दे देते हैं और जहां से आप unity को बहुत easily सीख सकते हैं लेकिन question आता है कि इस game engine में किस type की games बनी हैं वैल इस game engine में बनी है super hot जिसे एक अकेले इंसान ने बनाय था और दूसरी जो इसमें game बनी है वो है dead trigger और इसके लबग cuphead और भी बहुत सी अच्छी games है जो unity game engine में बनी है और last but not least सबसे powerful game engine है unreal game engine because इस game engine में बनी है बहुत सी powerful games जैसे कि PUBG, Fortnite, Batman CDs, Street Fighter, Day is gone और इसके लबगा बहुत सी triple A games हैं जो इस game engine में बनी है यानि कि ये game engine जाना जाता है इसमें बनी high quality triple A games की बज़े से और इस game engine में हमें हर वो feature मिल जाता है जो कि एक high quality games बनाने के लिए जिरूरी है जैसे कि इसका advanced render engine जिसमें हम high quality visuals को render कर सकते हैं और उसके लावा हमें इसमें C++ programming language की support मिल जाती है यानि कि हम programming की help से अपनी games को और ज्यादा modified कर सकते हैं और उसमें बहुत सारे features को add कर सकते हैं और इसके लावा हमें visual scripting भी मिल जाती है जिसे हम blueprints बोलते हैं यानि कि हम games को बिना code किये बना सकते हैं और इसके लावा game engine में advanced physics हैं advanced particle systems हैं all in all बहुत सारे advanced features हैं AAA games बनाने के लिए और जैसे कि आप जाते हैं कि इस game engine में high quality games बनती हैं तो इस game engine को companies use करती हैं यानि कि इसके lectures और tutorials हम easily internet पर point कर सकते हैं और उनकी जरी हम इस game engine को सीख सकते हैं और ये game engine cross platform भी support करता है यानि कि इसके साथ हम android के लिए, ios के लिए, pc के लिए, xbox के लिए almost pcb device के लिए games बना सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि इतना advanced engine है इसके लिए हमें क्या pay करना होगा well, ये game engine बिलकुल free है हम इससे free में games बना सकते हैं और किसी भी platform पर अपने game को डाल सकते हैं लेकिन इस game engine की एक condition है कि अगर आप monthly $1000 से ज्यादा कमाते हैं तब आपको 6% royalty pay करने होगी जिसकी अभी आपको attention लेने की जुरूत नहीं है अभी हम उसे सीख रहे हैं ये game engine इतना advanced है लेकिन इस game engine में भी problems है इसके सबसे बड़ी problem है कि इसमें हम 2D games अच्छे से नहीं बना सकते हैं ये game engine modified है AAA games के लिए तो इसलिए इसमें 2D games बनाना थोड़ा मुश्किल है और सबसे बड़ी तो problem है हो ये है कि ये game engine बेगनेस के लिए नहीं है यानि कि अगर आप अपनी game development की शुरुआत कर रहे हैं तो आपको starting में आपको ये game engine यूज़ करने की सला नहीं दोगा विकास ये game engine विजुल स्क्रिप्टिंग होने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा एडवास है और इसी है अगर आप अपनी game development की शुरुआत कर रहे हैं तो ये game engine शुरुआत में सीखना आपके लिए बहुत ज़्यादा complicated हो सकता है लेकिन अगर आप इस game engine को try करना चाते हैं तो आप इसकी official site पर जा सकते हैं वहाँ से epic games को download कर सकते हैं और उसके बाद unreal engine को option आएगा जहां से आप unreal engine को download कर सकते हैं और इनकी official site पर आपको marketplace मिल जाएगा यानि कि asset store मिल जाएगा जहां से आप asset ले सकते हैं और सारे tutorials भी आपको इनकी official site पर ही मिल जाते हैं वहीं से आप इस game engine को सीख सकते हैं और games बनाना शुरू कर सकते हैं और इस game engine के waste पर आप अच्छी job भी कर सकते हैं तो आज मैंने आपको बताये तीन ऐसे game engine जिससे आप 2D और 3D किसी भी तरह की games बना सकते हैं बिकास इस game engine में हम 2D और 3D दोनों type की games बना सकते हैं और इसके लावा इस game engine की community भी काफी अच्छी है यानि कि हम इस game engine को easily सीख भी सकते हैं और ये cross plate mom भी sport करता है और इसके लावा ये game engine बिलकुल free है यानि कि अगर हम इस game engine को सीख जाते हैं और इससे अच्छी game बना लेते हैं तो आप उसे free में play store पर upload कर सकते हैं और वैसे भी हमारी country में mobile games का जुमाना है और mobile games के लिए unity सबसे best है तो मैं आपको unity game engine यूज करने की advice दूँगा लेकिन ये तो मेरी personal choice है आप बताओ इस टीनों में से आपको कौन सा game engine अच्छा लगा और क्यों तो आप अपने thoughts मुझे comments में बता सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please इस वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को अपने friends को share करें and I will see you guys next time